सो दोस्तों, अगर आप एक vodafone का sim कार्ड यूज करते हैं और आपका internet काफ़ी ज़्यादा slow चल रहा है तो आज का VIDEO स्टार्टिंग से लेकर लास्ट तक जरूर देख लेना। आज के इस VIDEO में एक लेटेस्ट एपीएन की सेटिंग बताया हूँ, जिसका यूज करके आप अपने vodafone के internet speed को काफ़ी ज़्यादा increase कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको VIDEO पसंद आती है तो VIDEO को लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए VIDEO को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको आपके फ़ोन की सेटिंग में चले जाना है। सेटिंग में जाने के बाद वहाँ पर आपको SIM card and mobile network का एक ऑप्शन मिलेगा। अगर आप सैमसंग का फ़ोन यूज करते हैं तो आपको कनेक्शन का ऑप्शन मिलेगा। दोस्तों, उसके बाद आपको sim कार्ड का एक ऑप्शन मिलेगा या फिर मोबाइल network का मिलेगा, तो वहाँ पर आपको क्लिक करना है। फिर उसके बाद से आपको अपना sim कार्ड सेलेक्ट कर लेना है। फिर उसके बाद से आपको एक्सेस पॉइंट नेम का एक ऑप्शन मिलेगा, तो वहाँ पर आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे तो आपका यहाँ पर जो बाय डिफ़ॉल्ट वाला APN दिखाई देगा। सो आपको यहाँ पर करना क्या है, न्यू APN को क्रिएट करना है। अभी दोस्तों न्यू APN को कैसे क्रिएट करेंगे, उसके लिए आपको यहाँ पर एक प्लस वाला बटन दिखता होगा या फिर ऐड का एक बटन दिखेगा, इस पर क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का फॉर्म भरने के लिए पेज ओपन हो जाएगा। दोस्तों, अब यहाँ पर सबसे मेन इंपॉर्टेंट पार्ट है कि आपको VIDEO को ध्यान से देखना है। मैं जो भी चीज़ आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ सभी डिटेल्स को एकदम same to same fill up करना है, तभी आपका internet speed fast हो पाएगा। तो सबसे पहले जो नेम वाला ऑप्शन मिलता है, यहाँ पर आपको लिखना है vi, देन आपको स्पेस लगाना है। स्पेस लगा आपको यहाँ पर लिखना है सुप्रीम। दोस्तों, आपको यहाँ पर सेम टू सेम टाइप करना है, आप देख सकते हैं। उसके बाद से आपको यहाँ पर लिखना है मैक्स, देन यहाँ पर आपको ओके पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर जो APN वाला ऑप्शन मिलता है यहाँ पर आ जाना है। यहाँ पर आपको लिखना है vi net. दोस्तों, यहाँ पर सभी लेटर स्मॉल में होंगे। उसके बाद ओके पर क्लिक करेंगे, प्रॉक्सी को नॉट सेट छोड़ देना है। पोर्ट में आपको लिखना है एट जीरो, देन ओके पर क्लिक करेंगे। जो यूजर नेम का ऑप्शन मिलता है यहाँ पर आपको लिखना है vi, देन आपको स्पेस ला के लिखना है इंडिया। उसके बाद से ओके पर क्लिक करेंगे, पासवर्ड को नॉट सेट छोड़ देना है। सर्वर में आपको लिखना है W W W dot vodafone idea dot in. दोस्तों, आपको सेम टू सेम टाइप करना है। उसके बाद से नीचे आएंगे तो यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा एम एम एस सी को नॉट सेट छोड़ देना है, एम एम एस प्रॉक्सी को भी not set, M M S port को भी not set, M C C and M N C आपके फ़ोन में ऑलरेडी सेट होंगे तो वही रहने दें। ऑथेंटिकेशन टाइप में आपको सेलेक्ट करना है पी ए पी और सी एच ए पी को। उसके बाद से ए पी एन टाइप का एक ऑप्शन मिलेगा, तो यहाँ पर आपको लिखना है डिफ़ॉल्ट, देन कॉमा लगाना है। उसके बाद से आपको लिखना है एस यू पी एल, उसके बाद से आपको लिखना है net. तीन ए पी एन टाइप को आपको लिख लेना है। उसके बाद से ए पी एन प्रोटोकॉल वाले ऑप्शन में I P V four slash I P V six को सिलेक्ट करना है। ए पी एन रोमिंग प्रोटोकॉल वाले में भी आपको सेम वही सिलेक्ट करना है। उसके बाद से नीचे आएंगे तो आपको एक बियरर का ऑप्शन मिलेगा, तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है। सबसे पहले एल टी ई को सेलेक्ट करना है। नीचे आएंगे, यहाँ पर आपको एक एन आर का बियरर मिलेगा, एक I S nine five A, एक यहाँ पर आपको मिलेगा जी पी आर एस। ये चार बियरर को आपको सेलेक्ट करना है, देन ओके पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको नन पर सेलेक्ट करना है। एंड यहाँ से दोस्तों हमारा APN रेडी हो चुका है, तो यहाँ पर APN को सेव कर लेना है। APN सेव करने के बाद आप देख सकते हैं हमारा APN यहाँ पर आ चुका है। तो APN को एक्टिवेट करने के लिए यहाँ पर एक बार आपको क्लिक करना होगा। एंड जैसे यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो आपके फ़ोन में नया वाला APN सेटिंग एक्टिवेट हो जाएगा। बट दोस्तों, इसको अच्छे से वर्क करने के लिए आपके फ़ोन को एक बार रीस्टार्ट जरूर कर लेना। रीस्टार्ट करने के बाद आपकी internet speed काफ़ी ज़्यादा increase हो जाएगी। तो उम्मीद करता हूँ आज का VIDEO काफ़ी पसंद आया होगा। तो VIDEO को लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट VIDEO में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।